नमस्कार दोस्तों, Stock Market Study में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो मैं आज डिस्कस करूंगा एक नहीं तीन तीन कंपनी के बारे में, और तीनों ही देखा जाए तो गवर्नमेंट कंपनी है। इसका मतलब तीनों ही पीएसयू कंपनी है। तो इस तीनों कंपनी का सेक्टर देखा जाए तो दो कंपनी का एक ही सेक्टर से है और एक कंपनी अलग सेक्टर से है। तो इस दोनों तीनों कंपनीज के ऊपर गवर्नमेंट ने एक बहुत बड़ा अनाउंसमेंट किया। अनाउंसमेंट क्या है, गवर्नमेंट क्या चाहते हैं, देखिए मान के चलिए गवर्नमेंट के पास कोई भी एक कंपनीज के, अ, स-, मान के चलिए 75% का स्टेक है, मतलब 75% का उसके पास होल्डिंग है। देखिए वो कंपनी चलाने के लिए, उसको मतलब बचाए रखने के लिए क्या करते हैं, गवर्नमेंट तो बहुत ज़्यादा लोन ले लेते हैं और वो लोन चुकता नहीं कर पाते हैं, तो लोन का परसेंटेज बहुत ज़्यादा हो जाता है। तो उसको मिटाने के लिए गवर्नमेंट क्या करते हैं, उसका जो हिस्सेदारी है, मतलब कितने हिस्सेदारी उसके पास है, उस हिस्सेदारी से वो स्टेक बेचते हैं। तो मान के चलिए 75% का स्टेक है, उनमें से गवर्नमेंट चाहते हैं 5% स्टेक में बेचना चाहूँगा। आपको लग रहा है कि सर 5% कितना होगा, कई गुना करोड़ों का माल है, तो 5% का स्टेक वो बेचना चाहेंगे। तो बेचेंगे तो इस बेचने को तो खरीद खरीदारी का कोई भी कस्टमर भी तो चाहिए ना। तो कस्टमर मतलब कोई भी इन्वेस्टर भी तो चाहिए ना। तो इन्वेस्टर यहाँ पे कहाँ पे मिलेगा, तो इन्वेस्टर मिलने के लिए कंपनी क्या करते हैं, मतलब गवर्नमेंट क्या करते हैं, OFS ले आते हैं। तो आप कहेंगे सर OFS क्या है? देखिए OFS का मतलब है ऑफर फॉर सेल। तो इसका मतलब है ऑफर फॉर सेल दिया जाता है, मतलब सेल के लिए ऑफर दिया जाता है। मान के चलिए कभी-कभी आप देखते हैं ऑनलाइन में आ, कोई भी फेस्टिवल आ गया, कोई भी आ, मतलब मान के चलिए ट्वेंटी फिफ्थ दिसंबर आने वाले हैं, तो वहाँ पे आप देखेंगे तो ऑनलाइन में अमेजन, फ्लिपकार्ट इस तरीके से वेबसाइट में बहुत ज़्यादा ऑफर देखने को मिलेगा। कोई भी मोबाइल फ़ोन, कोई भी कंप्यूटर्स, कोई भी लैपटॉप्स खरीदने के बहुत सारा ऑफर मिलेगा। तो ऑफर वो क्यों देते हैं? सेम प्रोडक्ट वो दूसरे टाइम में ज़्यादा लेते हैं, उस टाइम में ऑफर क्यों देते हैं? क्योंकि उसको प्रोडक्ट बेचने के लिए उसको ऑफर देना पड़ेगा। अगर वो ऑफर नहीं देंगे तो वो कोई भी प्रोडक्ट वो खरीदारी नहीं करेंगे। तो गवर्नमेंट हमेशा चाहते हैं इस तरीके से ऑफर देने के लिए, तो इसको बोला जाता है OFS। तो OFS के माध्यम से माल बेचना चाहते हैं। तो कौन सा कौन सा कंपनी के ऊपर माल बेचना चाहते हैं तो उसी के बारे में डिस्कस करूंगा। क्या माल बेचने से उस कंपनी के ऊपर खासियत देखने को मिलेगा, तो वो भी मैं आपको डिस्कस करूंगा। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लीजिएगा, और अभी तक अपने टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया तो जरूर कर लीजिएगा। तो चलो देख लेते हैं आज के डिटेल्स के बारे में। तो सबसे पहले मैं थोड़ा सा आपको जानकारी दे दूं तो देखिए OFS जो है, मतलब ऑफर फॉर सेल्स जो है, वो गवर्नमेंट इसीलिए लेके आते हैं क्योंकि गवर्नमेंट के हाथ में पैसा कम पड़ जाता है, बहुत ज़्यादा कंपनीज के कर्जा बढ़ जाते हैं, मतलब बोरिंग जो कर्जा है, लोन है, वो बढ़ जाते हैं। उसके कारण उसको मिटाने के लिए गवर्नमेंट को OFS ले आना पड़ता है। और OFS किस तरीके से ले आते हैं, मान के चलिए कोई भी प्रोडक्ट का रेट अभी 150 रुपया चल रहा है।
कोई भी कंपनी का रेट एक सौ पचास रुपये चल रहा है, उसको अगर बेचना है तो 150 में वो नहीं बेच पाएंगे। अभी देखना है वो कितना डिस्काउंट प्राइस में उसको बेच रहा है, मतलब कितना ऑफर दे रहा है। तो कंपनी ऑफर दे रहा है, मतलब गवर्नमेंट ऑफर दे रहा है, चलो मैं आपको इस कंपनी का प्राइस 140 में बेचूंगा। देखिए 140 में बेचे, 130 में बेचे, 100 में बेचे, कुछ भी कर सकते हैं गवर्नमेंट, क्योंकि उसके हाथ में ज़्यादा स्टेक है, वो कुछ भी डिसीजन ले सकते हैं। तो इसमें सबसे बड़ा तकलीफ में कौन पड़ते हैं? तक, तकलीफ में पड़ते हैं रिटेल निवेशक और जितने सारे इन्वेस्टर इन्वेस्ट करके रखे हैं, क्योंकि इस तरीके से गवर्नमेंट कंपनी के ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेस्टमेंट आपको रिटेल निवेशक के ही देखने को मिलेगा। तो वो क्यों तकलीफ में पड़ेगा? मान के चलिए कोई व्यक्ति 150 में शेयर को खरीद के रखा है, अगर गवर्नमेंट ने अनाउंसमेंट कर दिया चलो उसको मैं 120 में डिस्काउंट में बेचूंगा, तो आपको तो हो गया ना तीस, तीस पॉइंट का लॉसेस। तो यही सबसे बड़ा खतरा है गवर्नमेंट कंपनी में। मैं आपको बहुत बार बोल चुका हूँ, अगर कोई भी पीएसयू बैंक में निवेश, सॉरी पीएसयू कोई भी कंपनी के ऊपर निवेश कर रहे हैं तो आप सोच समझ के करिएगा, क्योंकि वहाँ पे गवर्नमेंट कभी भी कुछ भी डिसीजन ले सकते हैं और उस डिसीजन के कारण आपका पोर्टफोलियो में बहुत बड़ा दिक्कत आ सकता है। आप कहेंगे सर मैं तो 150 में खरीद के रखा था, अगर कम गवर्नमेंट ने एक सौ तीस में भी बेचा तो मुझे 20 पॉइंट का लॉस होगा, क्या मुझे 20 पॉइंट एक्स्ट्रा गवर्नमेंट देगा? ऐसे बिल्कुल भी नहीं देगा। वो प्राइस एडजस्टमेंट हो जाएगा तो आपके उसके हिसाब से रेंज देखने को मिलेगा। तो गवर्नमेंट का जो डिसीजन है कौन सा कौन सा कंपनी के ऊपर है, चलो वो हमको दिखा देता हूँ। वो दिग्गज वेबसाइट माइंड के ऊपर आ चुका हूँ, इस साइट के ऊपर जाइए, इस न्यूज़ को जरूर देखिए क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंस है। देखिए आपको मैं इस तरीके से इंपॉर्टेंस न्यूज़ अपडेट हमेशा इसीलिए देता हूँ क्योंकि आप stock market के ऊपर जानकारी हमेशा लेते रहे। इसमें क्या होगा, आपका जो मार्केट के ऊपर जो थिंकिंग है वो टोटली चेंज हो जाएगा। बहुत सारे लोग मार्केट में इसलिए आते हैं कि उसको जल्द से जल्द पैसा बनाना है। मान के चलिए आज वो 1 लाख रुपया निवेश किया, उसको लग, उसको चाहिए एक मंथ के अंदर अंदर वो 1 लाख रुपया मल्टीप्लाई हो जाए, 2 गुना हो गया, 2 लाख उसे चाहिए एक मंथ के अंदर अंदर। ऐसे बिल्कुल भी नहीं होता। ऐसे अगर हो जाता तो हर कोई सब कुछ काम छोड़ छाड़ के इसी मार्केट में आ जाते। तो फिर भी लोग इस मार्केट को गाली नहीं देते, इस मार्केट को गैम्बलिंग नहीं कहते, जुआ सट्टा बाजारी नहीं कह, नहीं कहते, क्योंकि जहाँ पे 1 लाख रुपया एक मान में 2 लाख बनते हैं तो लोग तो पूरा पैसा लेकर ही यहाँ पे निवेश कर, कर देते। तो ऐसे बिल्कुल भी नहीं होता। आपको stock market से कुछ सीखना है, जानना है, लॉन्ग टर्म के लिए पैसा कमाना है तो आपको थोड़ा सा तो मेहनत करना पड़ेगा। तो मेरे साथ जुड़े रहिए, सब कुछ डेटा मैं आपको हमेशा दिखाता रहूंगा। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए रखिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं गवर्नमेंट कंसीडर सेलिंग स्टेक, कौन सा कौन सा कंपनी है, Coal India, Hindustan Zinc and Rastogi Chemicals. तो इस तीनों कंपनी का स्टेक कितना गवर्नमेंट के पास है, चलो सबसे पहले आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले HINDUSTAN ZINC, इन्वेस्टर के बारे में बात करूँ तो देखिए प्रोमोटर, प्रोमोटर के पास कितना 64.92% का होल्डिंग है। आप देखेंगे सर यहाँ पे तो 64.92% का होल्डिंग तो वेदांता के पास है, हाँ बिल्कुल। तो उसके बाद किसके पास है, गवर्नमेंट के पास कितना 29% होल्डिंग है। तो इसी स्टेक से वो माल बेचेंगे। उसके बाद आप रस्तोरी केमिकल्स एंड फर्टिलाइजर के बारे में बात करूँ तो यहाँ पे प्रोमोटर के पास कितना 75% होल्डिंग है। तो मैं पहले बता चुका हूँ इस कंपनी भी किसके पास है, प्रोमोटर प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के पास है। तो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के पास ही इसका हिस्सेदारी है, तो इसका मतलब गवर्नमेंट कुछ भी डिसीजन ले सकते हैं। उसके बाद COAL-INDIA, COAL-INDIA के इन्वेस्टर के बारे में बात करूँ तो जिस जहाँ पे 66.13% का होल्डिंग है और यहाँ पे totally holding president of India के पास है। तो मेरे कहने का मतलब है गवर्नमेंट के पास ही तीनों कंपनी की हिस्सेदारी है, तो गवर्नमेंट चाहते हैं उस तीनों कंपनी का स्टेक बेचने के लिए। देखिए बेचने का बहुत सारे रूल्स होते हैं, बेचने के लिए कंपनी को क्लॉ मतलब क्लू दिखाना पड़ता है। तो यहाँ पे अ, किस बेसिस से बेचा जा रहा है अभी तक फाइनलाइज नहीं है। तो कौन सा कौन सा कंपनी है मैं आपको दिखा दूं, Coal India, Hindustan Zinc and Rastoria chemicals. तो रस्तोरिया केमिकल्स, तो आप देखेंगे तो कंपनी की क्या बात क्या है, इंडियन, यहाँ पे देखिए India plans to sell stake in the state run firms including the world biggest coal mining company and Asia largest zinc production company and stock market boom, यहाँ पे देखिए boosted revenues in the financial quarter financial year according the people. यहाँ पे देखिए कंपनी बता रहा है कौन सा कौन सा कंपनी बेस्ट है, उसी कंपनी का स्टेक यहाँ पे कंपनी बेचने वाले, गवर्नमेंट बेचने वाला है। और बेचने का जो परसेंटेज है आप देख सकते हैं, government is looking to sell five to ten percent Coal India. तो सोचिए 5 से 10% तक डिस्काउंट में माल बेचेंगे, तो सोचिए पाँच से दस परसेंट स्टेक वो बेचने वाले हैं और अगर डिस्काउंट में बेचेंगे कितना प्राइस डिस्काउंट में होगा वो अभी तक डिस्कस कर नहीं किया गया है। 5 से 10% तक वो माल बेचेंगे और वो भी COAL-INDIA का, HINDUSTAN ZINC का और रस्तोरिया केमिकल्स का। तो इस तीनों कंपनी के 5 से 10% बेचेंगे, मतलब बहुत बड़ा है। मैं पहले आपको बता चुका हूँ गवर्नमेंट जब माल बेचते हैं 5% से ज़्यादा माल बेचते हैं तो यहाँ पे 5 से 10% तक आसपास यहाँ पे माल बेचने वाले हैं। तो इस बेचने के कारण कंपनी के ऊपर तो ऑब्वियसली पैसा आएगा, तो उस पैसे से कंपनी फिर से बिजनेस को ग्रोथ करा पाएंगे और इंस्टीट्यूशन के पास और इन्वेस्टर के पास ज़्यादा से ज़्यादा स्टेक अभी बढ़ेंगे अगर गवर्नमेंट माल बेचते हैं तो। देखिए गवर्नमेंट जब तक खुद का माल नहीं बेचेंगे तो वो कहाँ से खरीदारी करेंगे। तो यहाँ पे खरीदारी करने के लिए OFS ले आना पड़ेगा, क्योंकि इतने बड़ा स्टेक वो बेच रहा है तो डायरेक्ट जाकर वो ओपन मार्केट में नहीं बेच सकता। अगर ओपन मार्केट में बेचा तो स्टॉक में भारी भरकम मतलब लोअर सर्किट देखने को मिलेगा, क्रैश मार्केट हो जाएगा। तो क्योंकि इतना बड़ा स्टेक अगर कोई बेचने जाएंगे तो उसके लिए तो बायर भी होना चाहिए ना, तो इसलिए वो मतलब ओपन मार्केट में नहीं बेचेंगे, वो बाल्क डील के माध्यम से बेचेंगे और वो भी OFS के माध्यम से बेचेंगे। तो ये था कंपनी का पूरा डिटेल्स, ये था पूरा न्यूज़। तो मेरे वीडियो आपको कैसा लगा तो जरूर कमेंट करना और इस साइट में जरूर विजिट करना। तो।
आशा करता हूँ सारी जानकारी को मिल चुका है। मेरे वीडियो कैसा लगा जरूर एक बार कमेंट जरूर कर देना और लाइक भी कर देना। मिलते नेक्स्ट नया स्टॉक लेके, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।